प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र के मंच से दुनिया को संबोधित किया और इस दौरान पीएम मोदी ने देश में चल रहे विकास कार्यों को गिनाया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि दुनिया के सबसे बड़े चुनाव में जनता ने हमें चुनकर सत्ता में दोबारा बैठाया है। हमने स्वच्छता की दिशा में पूरे देश में काम किया है। देश में 11 करोड़ शौचालयों का निर्माण हुआ है। हमने दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना शुरू की है, जिसके तहत 50 करोड़ लोगों को 5 लाख रुपए बीमा का लाभ भी दिया गया है।
जब एक विकासशील देश दुनिया का सबसे बड़ा स्वच्छता अभियान सफलतापूर्वक संपन्न करता है, सिर्फ पाँच साल में 11 करोड़ से ज्यादा शौचालय बनाकर अपने देशवासियों को देता है, तो उसके साथ बनी व्यवस्थाएँ पूरी दुनिया को एक प्रेरक संदेश देती है। जब एक विकासशील देश दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम सफलतापूर्वक चलाता है, 50 करोड़ लोगों को हर साल 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा देता है, तो उसके साथ बनी संवेदनशील व्यवस्था पूरी दुनिया को एक नया मार्ग दिखाती है। जब एक विकासशील देश दुनिया का सबसे बड़ा फाइनेंशियल इंक्लूजन कार्यक्रम सफलतापूर्वक चलाता है, सिर्फ पाँच साल में 37 करोड़ से ज्यादा गरीबों के बैंक खाते खोलता है, तो उसके साथ बनी व्यवस्थाएँ पूरी दुनिया के गरीबों में एक विश्वास पैदा करती है। मुझे इस सभा को बताते हुए खुशी हो रही है कि आज जब मैं आपको संबोधित कर रहा हूँ, तब इस वक्त आज भी हम पूरे भारत को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने के लिए एक बड़ा अभियान चला रहे हैं। आने वाले पाँच वर्षों में हम आने वाले पाँच वर्षों में हम जल संरक्षण को बढ़ावा देने के साथ ही 15 करोड़ घरों को पानी की सप्लाई से जोड़ने वाले।